दिल्ही में विदान सबाच चुनाओ जीतने के लिए भारतिय जनता पार्टी अपनी पूरी ताकत जोक रही है आज विदान सबाच चुनाओ के प्रशार के लिए दिल्ही में ग्रह मंत्री अमिट शाह खुद लोगों से जाकर मिले आपको बता दे के लिए दिल्ही के कैंट अलाके में ग्रह मंत्री अमिट शाह ने जन संपर्क अभियान को शुरू किया और उसके चलते उन्होंने घर-घर जाकर एक-एक सदस्यों को परशे बाटे दिल्ही विधान सभा चुनाओ के लिए सियासी घमाशान अपतेज हो गया है और भारतिय जन्ता पार्टी भी अपनी जी जान इसे चुनाओ में लगा रही है आज उन्होंने दिल्ही के कैट अलाके में महा जंप संपर्क अभ्यान शुरू किया भार्दिय जनता पार्टी के महा जंप संपर्क अभ्यान के तहत अमिट शा लोगों के घर घर जाकर परचा बाटते हुए नजर आ रहे है आप जैसे तस्वीरों में साफ साफ देख सकते है कि कैसे अमिट्शा एक एक घर पर जाकर लोगों से बाचित करते हुए और उनमें पर्चे बाटते हुए नजर आ रहे है दोर टो डोर केमपेन के दोरान अमिट्शा के साथ भारतिय जन्ता पार्टी के कारे करता भी भारी संख्या में उनके साथ मौजूद रहे थे आपको बता दे के दिलही में 8 फरवरी को मतदान होने वाले है और इसके बाद 11 फरवरी को वोटो की गिंती होगी और चुनाव के नतीजे जारी किये जाएंगे लेकिन उससे पहले इसे चुनाव को जीतने के लिए बारतिय जन्ता पार्टी अपनी जी जान लगा रही है बार एक खास नजारा ये देखने को मिला कि अमिच्शा जन्संपर अभ्यान में जुड़े उन्होंने कैट इलाके में घर घर जाकर एक एक सदस्य को पर्चे बाटते हुए वह नजर आ रहे है लड़ी जब जीतना जुड़े खास धमिच्शा इसर बोजे नचे रांड़ सुड़ आड़ से रांड़ जरो लो जावन नचे रांड़ कर दो कर दिन डरे सहीं जे चल शचल, जरो में जरो जरो झाल, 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 झाल